नमस्ते दोस्तों कैसे हूँ आप लोग मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूँ आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में तो जो लोग पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को प्रेश कर लीजिएगा तक कि आने वाणी वीडियो की नौटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे और आप लोग इस्टेग्राम पर फोलो करसकते हैं और मेरी इस्टेग्राम आईडी है नागवनसिक हैमली और आप लोग के कोई सुझा हूँ, कोई question हो, कोई आपके मन में शमका हो तो आप जरूर पूछ सकते हैं मेरे इस्टाग्राम पे मेरे मेल आइडी पे अब मैं कोसिस करती हूं कि मैं रिप्लाई दे पाऊं अगर रिप्लाई ना दे पाऊं तो उसके लिए माफ कीजिएगा आप लोग तो उन्हों ने मेरे से बोला कि मैं आप इस पर वीडियो बनाओ और मैं जानना चाहता हूं तो उनकी जो है मेल किया थी जैसे वह साधी सुदा इंसान है और एक अच्छा मतलब उनका सब कुछ अच्छा चल रहा है जीवन में उनके बच्चे हैं दो चोटे-चोटे और हस्ता फ्यलता परिवार है लेकिन उनको टाइमिंग को लेके प्रॉब्लम हो रही है जैसे हस्वन वाइब साथ में होते हैं संबंद बनाते हैं तो दो एक मिनट में बस वो डिश्चार्ज हो जाते हैं तो उससे क्या होता है कि उनकी वाइब जो है उनसे जो है संतुष्ट नहीं ह उपाती है तो नहीं बोला मैं मैं आपको कुछ ऐसा बताओ जिससे जो है ये कंट्रोर ट्राइमिंग वाली जो प्रोब्लम है मेरी टाइमिंग की थोड़ा सा बढ़े और मैं अपनी भाइब को जो है खुस रख़ाओं और जो हमारे रिस्तों में थोड़ी सी करवाहट आ रही इस चीज को लेके तो वो भी सही हो सके तो ये सही बात है कभी-कभी रिस्तों में मन मुटाव आ जाता है और जादे तर लोगों के साथ ऐसा होता है और ये चीज कुर्सों में जादे होती है जैंस में क्योंकि जो है उनके जो है मन में कभी-कभी वो काम बहुत जल्दी हो तो इस से होता क्या है कि जब संबंद बनाने जाते हैं तो जल्दी से उस्याच हो जाते हैं उत्साहित जल्दी हो जाते हैं तो थोड़ा सयम रखना चाहिए जैसे खाना बन रहा है उसको बनते हुए टाइम लगेगा तो आप वेट कर रहर हो ऊले को थे खाना से mine बाइमाई मतलब पास कीजिये रात में, थोड़ा से एक दूसरे को टच कीजिये, बॉडी से, हाथों से, मौथ से, आप लोग जो है समझ सकते हैं कि मैं क्या बोलना चाहती हूं, तो इससे होता क्या है कि दोनों जो है, एक दूसरे को समझते हैं, प्यार करते हैं और थोड़ा जो है मूड जो है जब बनता है तो जब दोनों लोगों का मूड एक साथ बनता है तो डिस्चार्ज भी जादे तर एक ही साथ होते हैं इससे क्या होता है कि दोनों लोग एक दूसरे से संतुष्ट हो जाते हैं तो जो इनकी टाइमिंग की प्रॉग्लम है इनकी प्रॉग्लम भी आने लगी, जैसे कभी-कभी होता है, आदमी निरास हो जाता है, सरमिंदगी महसूस करने लगता है, तो होता है, सबके साथ होता है, अगर किसी चीज में हम सफल नहीं होते हैं, फेल हो जाते हैं, तो यह ऐसा होता है, सरमिंदगी में महसूस होती है, शरम भी हमें आती है, और सोचते हैं कि हमारे अंदर खुदनर्थ ने क्या कमी कर दी है तो कुरुदर्थ ने कोई कमी नहीं की है बस होता है कभी-कभी जो है कुछ हार्मोन से होते हैं जो इधर-उधर हो जाते हैं तो यह प्रॉब्लम हो जाती है इसको सही करने का तरीका भी बगवान ने हमें दिया है और कम से कम आठ घंटे की आप मीद लें और सुबह मौनी वाग जरूर करें अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते हैं तो मौनी वाग जरूर करें और अपनी आपको जितना हो सके आप खुस रखें तनाव में ना रहें खुस रखें अपनी आपको और आप जैसे मटर जितना आप जो है सिलाजीत जो दूद में मिला के बीजिए इससे जो है आपको बहुत लाग मिलेगा सिलाजीत जो है आसानी से मार्गेट में अवलेवल है डावर का भी मिल जाता है वैदनाद का भी मिल जाता है पतांजली का भी मिल जाता है कई कमपनियों का मिल जाता है तो आप उसका सेवन करें पर डे एक बार जरूर कीजिएगा सिर्फ एक बार करना है डोनो टाइम नहीं करना थोड़ी सी मातरा में करनी है जादि मत्रा में आप लोग करेंगे तो आपको दिकत हो जाएगा पेट में दिकत होगी जैसे दस्तोस्तोंने लगा या और कुछ मतलब दिकत होने लगी तो उसका उतना ही सेवन करिए एक मतर के दाने जितना उसका सेवन कीजिए इससे भी आपको बहुत जादे रिजल्ट मिलेगा और अगर आपको और अच्छा रिस्पॉंस चाहिए है तो आप अस्वगंधा चोड आता है और वो भी हर कमपनी का मिलता जो आरवेधी कमपनिया होती है तो सभी कमपनियों का मिलता है जादे तर तो उसका चूड जो है आप उसको पीजिए उससे भी आपको बहुत जादे बेनिफिट होगा और जब आप रात को सोने जाएं तो सोने से पहले जो है पंदर मिनट बीस मिनट आदा हंटा पहले दूद जरूर पिया करें और दूद में आप सिलाजीद भी मिला सकते हैं और अस्वगंदा भी लेक और आपने आपको किसी से कम मत समझें कि आप भी एक गुरुस हो और टाइमिंग के प्रॉब्लम सबको होती है कभी कभी जो है बहुत जादे जब इंसान टेंसन में हो जाता है ना तब यह चीज होता है और धीरे धीरे जैसे बढ़ती है तो सब के अंदर कुछ ना कुछ कम यह आती है आप अपने वाइब से बाते करें हर चीज डिशकर्श करें तो इसका भी मतलब जो होता है इसका उपाय आप करें और आपकी वाइब दो आपको समझेंगी क्योंकि वो आपके जीवन संगनी है तो आपकी हर बात उसमझेंगी और जो बात जो है एक पत्मी समझ सकती है वो कोई नहीं समझ सकता है तो कि वो आपको हर हाल में खुष देखना चाहेंगी और चाहेंगे कि आपको खुष भी रखें तो आप भी उन्हें खुष रखें और एक दुसरे से सारी बाते शेयर करें इससे होता क्या है जब है कु हम लोग हो जाते हैं थोड़ा दीमा की दर दर गी जाता है तब जो है मैंड फ्री हो जाता है तब कुछ करो तो उसका रिस्पांस बहुत अच्छा आता है तो आप यह चीज भी कर सकते हैं और हो सके तो लॉंग आप लुग जानते होंगे लॉंग जो है एक मतलब लॉंग लीजिए और उसको दात के नीचे दबा लेना है आपको और उसको ऐसे आदा घंटा तक मुह में रखे रहे हैं चूसा करिए चूसा करिए चूसा करिए और आदा कौन घंटा बाद उसको जो है चवा के खा जाएगी इससे क्या होता है ना जो आपकी जो है म पुल्या का संचार होगा और अपने आपको एकदम फिट महसूस करो गया तो अपनी आपको जो है फिट रहने के लिए ये भी कर सकते हैं इसको दो दिन में दो बार आप लेजिए सिलाजीद और सुगंधा के अलावा इसको दिन में आप दो बार ले सकते हैं वैसे ही मुझे आपलोग वग युलÁची कहाते हैं वैसे लाउंग भी खा सकते हैं तो लाउंग जो है थोड़ा सा मतलब करवा होता है लेकिन फायदा बहुत करता है और गले की खरास बढ़ आपायरा का इसा response मिला और मेरे शाद जो है अपनी जो है जरूर शेयर किजिएगा कि आपको मेरे बताए हुए नुद्पों से कुछ फायदा हुआ कि नहीं फायदा हुआ अगर फायदा होगा तो मुझे भी अच्छा लगेगा कि मैं भी एक housewife हूँ एक बीबी हूँ और मैं इस चीज को बहुत अच्छे से समझती हूँ तो होता है सबके साथ होता है मेरे husband के साथ भी यह चीज हुई थी तो उन्होंने भी यह चीज अपनाया था और अच्छे भी हो गये थे और हम लोगों ने आपस में बैटके जो है बिसकर किया सा हर चीज को मुझे कोई problem होती है तो मैं कर है बाए रहेंगे दो एक बीमारी जो होती है घर कर जाती है और आपको अंदर ही अंदर दीमक की तरह चात लेती है इससे आपका सरीर कम जोड़ हो जाएगा आप अपने आपको नीरास कर लोगे और किसी भी चीज में आपका मन नहीं लगेगा तो अपने आपको मजबूत बनाओ, श्ट्रॉंग बनाओ, और जिंदगी में अगर आगे बढ़ना है ना, तो एक चीज हमेशा गाट बान के रखो, अगर आप बीबी हो तो अपनी हस्वेंट से कुछ मत चुपाओ, अगर आप हस्वेंट हो तो अपनी बीबी से कुछ मत चुपाओ, तो चलिए इसी कसा तो वो भी मेरे शाद आप लोग शेयर कर सकते हैं, मेल आए लिए मेरे इस्ट्राग्राम पर, चलिए बाबाए, टेक केर